हलो फ्रेंड्स वेल्कम ट्यो यूट्योब चैनल दोस्तों मैं डॉक्टर नोशीन आपका स्वागत करती हूँ आपके ही अपने चैनल में दोस्तों दोस्तों मैं आज आज आपको बहुत ही ज्याद एफेक्टीव डाइट चार्ट बताऊंगी गेस्टिक अलसर का पैप्टिक करता है तो गेस्टीकल सिर्क या होता है दोस्तों इस पर मेने एक अलग से वीडियो बनाया है साथ ही साथ होमयपेथिकमेड़िसिंस भी बता है वो चेक कर लिजएगा कंगी वो होमयपेथिक मेडिसिंस साथ आपको ये डाइट chat कर ना है डाइट चाट सबसे पहले आपको स्टार्टिंग में यह करना है दोस्तों सुभा सुभा खाली पेट उत कर एक कटोरी लीजिए उसमें चार चमच अलो वीरा जूस डालिए और दो चमच शहद डालिए दोस्तों यह एलो वीरा जूस और शहद को आप मिक्स कर लीजिए और यह एक आप रात में बनाका सोने से पहले लीजेगा जो यह खोड़ी आपके ь का डैप में को कम करते हैं अब अपको क्या करना है आपके अंदर जादा बढ़ रहा है वह हमको नॉर्मलाइज करना है अलकलाइन फूड लेना है मतलब कि अच्छाइब रिलीज भी नहों ताकि आपको और हार्व नहों और हमारे एक और मोटीफ है डाइट चैड में कि आपकी जो पेट की जो लेयर में हो है घाव उसको है तो उस घाव को हील करने में मदद करेगा यह अलोवीरा और हनी का पेस्ट इस सुबस अपने खाली पेट ले लिया उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों सबसे पहला मौस को मन कॉसमें हमेशे बताती हूं जो अलसर्स हो जाते हैं वह है आपका क्रॉनि कुछ नहीं सूचना कोई टेंशन न कुछ बिलकुल रिलेक्स रहना है यह आपको बिलकुल एक योगा संद करना है बिल्कुल रिलेक्स रहना है healing mode में चले जाना है क्कि शरीर जो आपको healing अच्छे तरीख से कर सकता है वह कोई दवाई नहीं कर सकती क्योंकि आपकी बॉड आदे घंटे के बाद आपको खाना है आपका जो ब्रेकफास्ट है उसमें लेना है आपको एपल बनाना फ्रूट्स में आपको ये एपल बनाना तर्बूस बहुत जादा फायदा करते हैं और आपको नाश्टे की बात आई है तो आप नाश्टा करेंगे एपल बनाना को आप इवनिंग में जरूर ले लेए एपल में soluble fibers होते हैं fibers किया करते हैं आपके अलसर्स को heal होने में मदद करते हैं और इससे क्या होता है बहुत है लोग को होता है खाली पेट दर्ट की समस्य होती है mostly gastric तो यह समस्यों को भी ठीक करते हैं क्योंकि पेट भरा-भरा महसूस होगा और आपके लेवल को भी नॉर्मल करने मदद करेंगे तो केला भी बहुत अच्छे से हीलिंग करने में मदद करता है अगर आप वर्किंग हैं तो आप हमेशा अपने बैग में केला रखिए और बनाना रखिए नास्पती रखिए यह फूट्स आप अपने साथ ले जा सकते हैं अब क्या है और आप क्या क्या ब्रेक्फस्ट में ले सकते हैं और आप डलिया ले सक जो आपको परकृती ने डारेक्ट दी अप्डलिया ले सख्टे है को ए अने दिपके रोगर करना योजिकर सकते हो अप संचे हो अब नो चंचे आतम आप मोंग दाल शेक्छें से भूठाटी होती जो चोठी चोठी जाहें किम आ आप selected में घ्रीक। आपको क्या करना है कि आपके पेट में एक लोड नहीं पढ़ना चाहिए आप जैसी कोई हेवी चीज़ खा लेते हो ना तो पेट को भी बहुत ताखत लगानी पढ़ती है उसको हजम करने तो मूंग दाल इसली डाइजेस्ट हो जाती है इसली अब्जॉब हो जाती है इसली तो यह सब आप नाश्ते में ले सकते हो तो आपका नाश्ता भी हल्दी रहेगा हर एक दिन बता देना कि किसी दिन आपको दल्य लेना है किसी दिन खिचडी लेनी है और किसी दिन शकरकंद भी खा सकते हैं शकरकंद में बहुत सारे फाइबर्स होते हैं जो आपके आतों को और पेट को हील करने में मदद करते हैं तो यह सारी चीज़े आप ले सकते हैं अब आपको लंच की बारी आई आप लंच में क्या करे सकते हैं सबसे पहले क्या होता है कि सुबह-शुबह हम उठते हैं तो हमको ऐसा लगता है कि हमको चाई पी लेने चाहिए दोस्तों बहुत सारे 마음ि को चाय को जाने 25 बहुत डिजायर होती है तो चाई पर मेंने एक अलग से वीडियो बनाया कि गेस्टिकल सर में, पैप्टिकल सर में कौन सी चाय पीनी चाहिए तो वो आप चेक कर लीजेगा, और अब आई आपके लंच की बात, यानि दो पहर के खाने की बात, लंच में दो पहर के खाने में आप ले सकते हैं, सबजियों में आप ले सकते हैं, पत्ता को भी ले सकते हैं यह पत्ता गोभी और फूल को भी क्या होते हैं यह यह जो होता है ना पत्ता गोभी there is a powerhouse of nutrition यो पैक रहता है ने nutrition का powerhouse है इसमें healing properties होती है as well as यह आपका अलसर है इसको बनने से भी रोकेगा heal भी करेगा आपको उसमें cancer भी नहीं बनने देगा आप में vitamins A है इसमें vitamin K है बहुत सारी जीज़े होते हैं पत्ता गोभी फूल गोभी बहुत अच्छा रहता है आप इसकी सबजी बनाके भी खा सकते हैं आप इसको कच्चा भी खा सकते हैं आप पत्ता गोभी का juice भी पी सकते हैं और आप क्या ले सकते हैं आप अपनी गाजर कैरोट ले सकते हो दोस्तों कैरोट में विटामिन्स होते हैं बीटा कैरोटिन्स होते हैं विटामिन्स बीटा कैरोटिन्स क्या करते हैं आपके इम्मिनिटी तो बढ़ाते हैं बताते हैं आपकी स्कीन के लिए अच्छा आपकी आ अब खाने में आप क्या-क्या बना सकते हो, आप पत्ता गोबी, गोबी तो सबजी बना ही सकते हो, अलसर्स की पेशन्स में, आप पालक की सबजी बना सकते हो, आप मेथी की सबजी बना सकते हो, वो मेथी की पत्ते होते हैं, जिसों मेथी की भाजी कहते हैं, वो सरलोग तो मे नल स Åफ हम सहचे चल को राज घंकर के लाजने जानते अलगरत तो राम स्टीक की सबजी चल टम एक पड्रम नहीं इसे हैं सहचेश साथ सबस्सक्राइब सकते में तो बनासकते हैं तो मुस्री में आपको चीज़े बताई दी हैं यह सब अलग अलग दिन में आप बनाईए किसी भी सब्सक्राइब की बनाने के लिए सबसे पहले लगती है और की जरूरत तो आपको और कॉन से यूज़ और यूज़ नियुज करिया उसके लावा पोई आप तो बरतन आपको क्या यूज करना है क्योंकि तेल डालें गया बरतन हमेशे मिट्टी के वर्तन यूज करी क्योंकि आजकल जो मर्तन चल रहे हैं जब नॉनस्टिक यूज करें चाल कोई साभी उसकर इसमें गरम करते हो तो यह कवरिंग आपके पिगलती है और आपके खाने मे मिक्स होती है तो मोस्ली यूज करें जो नेच्रल बरतन जो आपको मिट्टी के बरतन मिलते हैं वह यूज करें तो मिट्टी के बरतन के होते हैं खाने का न्यूट्रिशन मरने नहीं देते हैं तो वह बरतन यूज करने के बाद साबून से नहीं दोना चाहिए सिंपल आप साफ कर सकते हो पाँ साबून वना विट्टी के अंदर चला जाता है ओके बाद पस बात आती है मसालों की मसाले तो हल्दी टर्मिरिक इस ता महराणी ओफ ही लिंग भी एपने खाने में अपने खाने में हल्दी डाल सकते हैं अब अद्रक लहसन का जो पेस्ट होता है यानि जिंचर गालिक का पेस्ट आप मार्केट से बनावा कभी मत लीजें कभी मत लीजें नहीं नहीं इसलीं मत लीजी क्योंकि मार्केट में क्या करते हैं प्रिजर्फ करने के लिए उसके अंदर कुछ चीजे डालती हैं तो वह ताजा लहसुन लीजिए उसी को डारिक पीस कर बनाईए अगर अधरक लहसुन को आप डारिक ताजा फ्रेश लेकर ही अपने सब्सक्राइब बनाईची यूज़ कर सकते हो यह फाइबर के गुड़ होते हैं सारे आपके लिए बहुत अच्छे रहते हैं अब जब सब्सक्राइब बनाईगे अब दाल भी बता दिया आप मुझ की दाल खा सकते हूं और चावल अगर आप खाना चाहते हो तो वाइट राइज आप मुझ अब आपको क्या करना है हमेशा खाने में दही लेना है दही दही में क्या होते हैं प्रोबायोटिक होते हैं इसमें क्या होते हैं जो गुड़ बेक्टिरिया होते हैं तो बेड बेक्टिरिया को मार डालेंगे गुड़ बेक्टिरिया गुड़ बेक्टिरिया होते हैं आपक शिम्ला हिर्च के होती है एक विटामिन सी का बहुत अच्छा सोर्स है विटामिन सी आपके शरीर में होता है तो इम्मिनीटी बढ़ती है तो आपके वोडी खुद ही करने के जरूरत करती है शिम्ला मिर्च की सब्जी बना सकते हो बहुत अच्छी रहेगी शिम्ला मिर्च आ मिर्च में पतनि नहीं क्या दाल लेड़ कि यूं कुछ कलर डाला गया तो लाल मिर्च मत उसकरी मिर्च masalis खाना बूरी तरहे जबन कर दिए आप हरी मिर्च यूज़ कर सकते हो खाने पकाने में अब बहुत सारे लोग किते हैं हरी मिर्च के फायदे आप जानो You can Google it और आप जाखो हरी मिर्च के फायदे बहुत जादा होती है हरी मिर्च इतनी अच्छी होती है ना सबधीब तेची M amd Cheech intensive होती क्षाओ hein sì live ताकि आपके मुझे भी बना रहें अब यही पीजियां आप रात में देख लीजिएगा कि रात के ताइम पे डिनर में आपको यूजक्या है साथ ही साथ दोस्तों आपको नारियल पानी पीना है नारियल पानी आपके लिए बहुत ही ज्यादा है नारियल पानी तो नारियल तो बहुत अच्छा रहता है वेन्यों आर आपको अगर वर्किंग हो तो आप हमेशा अपने साथ में आपको एपल बनाना तो बता है एपल बनाने की साथ सब्सक्राइब को हीपने के बहुत अच्छी प्रॉपर्टीस तो पानी पीज़ें आयस्था सब्सक्राइब prises को पार्तिक घर सकते हों जाकत में चल ै Kim नारियल बादिक बहुत ऑफी होती है नारियल का दूट पीजिए आप आलमोंड मिल्क पीजे यह बहुत आछा रहता है चतनी बनाने हैं आप लहसून की चतनी बनाईये आपके लिए बहुत अच्छी रेती हैं आपको करना है कि आपका अलसर हील रहे तो जादे से जादा आपको हाइड ऐसी चीज़े खानी है जो हलकी हो जादा पचाने में आपके पेट को ताकत ने लगाने ही पड़े कभी ओ शाम के वक्त में आपको बताया था सुबह एलोवीरा जूस हो शहद वाला जो था वो शाम क आप अधरक का रस को पानी में पानी में उबालकर अधरक का पानी भी पी सकते हूं बहुत ही अच्छा रहता है अधरक की वीलिंग करने के आपको बहुत ध्यान रखना मसाले आपको ध्यान में रखना है आपको तली जादा फ्राइड वाली चीजे समोसा कचोडी नॉन वेज ये सब खाना अवाइट करना है बाहर की चीजे पेक फूड ये सब खाना मत खाईए आपके लिए अच्छा नहीं रहता है अपना ध्यान आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर करेजिए